नमस्कार आज बितुन रशी की बात करेंगे अक्टूबर से अप्रेल 2023 तक आपके लिए बहुत अपार धन संपदा का लाव अच्छे अच्छे आउसर कुछ पद की संभावनें बन रही हैं धहरीय से इस वीडियो को सुने पूरा सुने अंत तक सुने तब ही आपको लाब होगा मुखे बात यह है कि आपकी कुंडली में गोचर में केंदर अस्थान में ब्रहस्पती चल रहे हैं गोचर में सास्त्र कहता है कि किम कुर्वन्ती ग्रह सर्वे यदी केंदरे ब्रहस्पती जब केंदर में ब्रहस्पती हो तो उनका कोई कुछ ग्रह बिगार नहीं सकता हाला कि आपके अश्टम स्थार में अभी सनी चल रहा है सनी की ढहिया भी है जेल यात्रा की जोग, जूटे आरोग, जगडे, चोट लगना, अशांती, तनाव, घरेलुद विवाद बहुत होते हैं लेकिन फिर भी आपको सुरक्षित रखने वाला ग्रह चल रहा है ब्रस्पती और अगले साल ये आपको बहुत अपार धन, क्या-क्या देगा सोना, चांदी, पद, प्रतिष्ठा, यश, मान, सम्मान, सब कुछ प्राप्त होगा जो सत्रूग आपसे बात नहीं कर रहे हैं, वो आपके पास आगर के आपकी पुशावन करेंगे आपको कौन करेंगे, सुवई-सुवई गुर्वानी के मैसीज उनके आएंगे हलचाल पूछेंगे आपका तो समय है, समय बदलते देर नहीं लगती, आपका अच्छा समय, अच्छे दिन आ रहे हैं आप विश्वास करके अपने उपर आत्मबल बढ़ाएं अपना और आगे बढ़े आपके लिए बहुत अच्छे-च्छे अपसर आ रहे हैं एक बहुत बड़ी बात मैं कहने जा रहा हूँ, आपके बारवे अस्थान पर मंगल चल रहा है, मंगल खर्च करा रहा है, अननेसेसरी, अनायास, याक्रा, परेशानी, भाग दोड, विनाबाद का गुस्ता और कुछ विभाग जिसमें आप जाएंगे, वहां लोग आपसे रिश्वत मान रहे हैं, अगर काम नहीं होगा तो आपको लालच दे करके, उनको पैसे दे करके काम चलाना पड़ेगा, अर्थात आपका जो खर्च है, वो बढ़ा चड़ा है, आपके जो बिल आएंगे, किसी भी आदमी पर विश्वास ना करें, आपके साथ धोका, छल, कपत, बेईमानी करने को लोग उतारू हो रहे हैं, उनसे सावधान होकर के बात करें, क्योंकि आप घर से पहले ही माइन सेट करके जाएं, कि मेरे साथ ये आदमी धोका कर सकता, किसी का विश्वास नहीं कर आप बहुत सरल, double-minded, confused रहते हैं आप हर समय, तो आपको decision making होना पड़ेगा, निरना लेने की प्षमता आपको पैदा करनी होगी अपने अंदर, इक बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं, ध्यान रेकना, कि मित्रून रासी वाले double-minded होते हैं, किसी भी decision को एकदम quick decision नहीं ले पाते हैं, आपके लिए एक sutra, एक नियम, एक formula बता रहा हूं, पूरी life के लिए, first thought, पहला विचार जो आपके मन में आता है, इसको implement एकदम करना चाहिए, अगर सोच विचार करके फिर दुबारे दूसरा thought आता है, वो decision आपके लिए हमेसा गलत होगा, और वो आपके परिशानी पैदा करेगा, इसलिए अपने निर्णे को, decision को, बिल्कुल डूबीधा में न रहते हुए, एकदम decision लेकर आगे बढ़ना चाहिए, loss हो, या लाब हो, नुक्सान हो, कोई इस बात की चिंता सोचना नहीं है, आगे बढ़ते जाईए, confidence improve कीजिए, और आपके लि तो द्धन लाब निरंतर होता रहेगा, इसलिए आपको सलाई दी जाती है, कि विश्नु सहिस्त्र नाम स्तोत्र का पाट करें, हनुमान चालीशा का पाट के साथ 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 सुन्दर कांड अगर करेंगे, क्योंकि आपके छठे स्थान, रोग, रिन और सत्रु, आपका अग और रोग जो आपको उत्पन हो रहे थे, कन्फ्यूजन की कारण या आपको अशांती हो रहे थी, कि ये रोग उत्पन ना हो जाए, आशंका बनी हुई थी, वो भी सब समात होने वाला है, आप जो जो उपाय मैंने बताया है, सुन्दर कांड का पाट करते रहें, और ब्रह इसमें कोई संदे नहीं है, धन्यवाब, नमस्कार.